नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। Indian Railways अपने यात्रियों के लिए अक्सर नई योजनाएं बहाल करता है। ऐसे में यात्रियों को किसी बात की कोई परेशानी ना हो, इस बात का खास ख्याल रखा जाता है। Indian Railways की तरफ से कई बड़े आदेश इन दोनों जारी किए जा रहे हैं। यात्रियों की सुविधा, यात्रियों की यात्रा सुगम हो सके, उन्हें सुविधाएं पूरी तरीके से प्राप्त हो सके, इस बात का खास ख्याल रखा जा रहा है। और अब बात करें Bihar के रेलवे स्टेशनों की, तो आपको बता दें कि Bihar के रेलवे स्टेशनों के लिए Indian Railways ने बड़ा फैसला लिया है, जहां Bihar के 12 रेलवे स्टेशनों को World-Class level पर पूरी तरीके से बदल दिया जाएगा। लोगों को किसी बात की परेशानी नहीं होगी। कई बड़े बदलाव इन 12 स्टेशनों पर देखने को मिलेंगे, जहां Bihar के ये रेलवे स्टेशन किसी World-Class railway station से कम नहीं दिखेंगे। क्या कुछ जानकारी Indian Railways की तरफ से सामने आई है? आखिरकार ये सुविधाएं कब बहाल होगी, कब स्टेशनों को पूरी तरीके से बदल दिया जाएगा, किन किन स्टेशनों का नाम शामिल किया गया है, जानते हैं। दरअसल अब रेल यात्रियों को होटल खोजने के लिए भटकना नहीं पड़ेगा। स्टेशन परिसर में 3 स्टार होटल की सुविधा मिलेगी। बड़े स्टेशनों के सर्कुलेटिंग एरिया या पास की जमीन पर पीपीपी मोड पर होटल बनेगा। पूर्व मध्य रेल में सबसे पहले राजेंद्र नगर टर्मिनल, गया जंक्शन और मुजफ्फरपुर जंक्शन पर इसकी सुविधा मिलेगी। World-Class स्टेशन के तौर पर डेवलप करने की योजना के तहत होटल बनाने के साथ ही अन्य काम पूरे होंगे। पूर्व मध्य रेलवे के 12 स्टेशनों को World-Class बनाने की योजना है। इनमें दानापुर मंडल के राजेंद्र नगर टर्मिनल और बक्सर स्टेशन शामिल है। गया स्टेशन को डेवलप करने पर 300 करोड़ रुपए खर्च करने होंगे। इसे साल 2024 तक World-Class बनाने का लक्ष्य है। यहां निर्माण कार्य शुरू हो चुका है। मुजफ्फरपुर और राजेंद्र नगर टर्मिनल पर अगस्त में शुरू किया जाएगा। मेट्रो प्रोजेक्ट की वजह से राजेंद्र नगर टर्मिनल पर काम गति नहीं पकड़ रहा है। हालांकि यहाँ 3 लिफ्ट और 2 एक्सेलरेटर लगाए गए हैं। बताते चले कि यात्रियों की सुविधा के मद्देनजर बांद्रा टर्मिनस और बरौनी के बीच चलने वाली एक नौ शून्य तीन सात एक नौ शून्य तीन आठ अवध एक्सप्रेस का रामगंज मंडी जंक्शन पर 5 अगस्त तक प्रायोगिक तौर पर दिए गए ठहराव को बढ़ाकर 1 फरवरी 2024 कर दिया गया है। अगर सुविधाओं की बात की जाए तो किन किन सुविधाओं को बहाल किया जाएगा तो वो कुछ इस प्रकार है। ग्रीन बिल्डिंग का रूप दिया जाएगा, मॉल और मल्टीपर्पज बिल्डिंग बनेगी, अंडरग्राउंड और मल्टी स्टोरी पार्किंग बनाया जाएगा, आसपास की सड़कों को बेहतर किया जाएगा, सर्कुलेटिंग एरिया सुरक्षित जोन के तौर पर विकसित होगा, प्रवेश और निकास दोनों ऐसे होंगे कि भीड़ ना हो, प्रत्येक प्लेटफॉर्म पर एक्सेलरेटर और लिफ्ट की सुविधा बहाल की जाएगी, खान पान, वॉशरूम, पेयजल, एटीएम, इंटरनेट की सुविधा भी होगी। Bihar के 12 स्टेशनों को World-Class स्टेशन का रूप दिया जाएगा, जहां वाईफाई, पेयजल, होटल, और सारी सुविधाओं को बहाल किया जाएगा। मल्टी स्टोरेज पार्किंग होगी, मॉल्स बनाए जाएंगे, दुकानों को बढ़ाया जाएगा, एक्सलेटर और लिफ्ट की सुविधा हर एक रेलवे स्टेशन पर होगी, यानी कि यात्रियों को किसी बात की कोई परेशानी ना हो, इस बात का खास ख्याल रखा जाएगा। सिक्योरिटी पर्पस को भी देखते हुए काफी बढ़ा दिया जाएगा। तो अब Bihar को एक बड़ी और नई सौगात भारतीय रेलवे की तरफ से मिलने जा रही है, जिसका इंतजार जल्द खत्म होने की उम्मीद है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। कई खबरों के लिए हमारे साथ बने रहे News4Nation में। नमस्कार।